आज हम आपको ऐसा औषधि प्रयोग बताएंगे जो आपके अस्थमा दमा को जड़ से ठीक कर देगा। जिनको बार बार सर्दी जुकाम खांसी बनी रहती है, गले में खिचखिच या फिर सांस लेने में जिन्हें तकलीफ होती है, ये सभी लक्षण अस्थमा के होते हैं। सीने में दर्द, फेफड़ों में बलगम और बार बार खांसी का चलना एक दिन में बंद हो जाएगा इस आयुर्वेदिक उपचार से। दोस्तों नमस्कार। अगर आप इन गोलियों को मुंह में रखकर चूसते हैं तो चूसने मात्र से ही दमा की यह दम निकाल देता है। बार बार खांसी का चलना, गले में खिचखिच, गले में खराश, सीने में दर्द, फेफड़ों में बलगम, सर्दी जुकाम खांसी या फिर बहुत जल्दी निमोनिया का हो जाना, इन सभी लक्षणों को यह जड़ से ठीक करता है और आपके अस्थमा को बिल्कुल क्योर करता है। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि इन बटियों को, इन गोलियों को कैसे बनाना है और कैसे यूज करना है। तो ये जो जड़ी बूटियां हैं ये सभी के सभी पंसारी के यहाँ से या आपके आसपास दुकान से मिल जाएंगी, वहाँ से लेकर के ज़रूर बनाइए। आपको लेना है काकनासा फल दस ग्राम, इलायची के दाने यहाँ पर लेना दस ग्राम, जावित्री लेना है आपको यहाँ पर दस ग्राम, मुलेठी लेना है आपको यहाँ पर बीस ग्राम, कुलंजन लेना दस ग्राम, अनार का आपको छिलका लेना है बीस ग्राम और अड़ूसा लेना तीस ग्राम और कत्था अच्छा क्वालिटी का लेना है यहाँ पर दस ग्राम। इन सभी औषधियों को खरल में डाल करके अच्छे से कूट पीस करके महीन से महीन चूरन कर लीजिए। फिर इस चूरन को कपड़े में डाल करके कपड़ छन कर लीजिए ताकि और महीन से महीन इस प्रकार से चूरन हो जाए। जब यह चूरन बन करके तैयार हो जाए तो इसे साइड में रख दीजिए। फिर एक बर्तन में सौ ग्राम गुड़ लीजिए, उसमें आप सौ ग्राम ही पानी डाल दीजिए और इसे आग पर चढ़ा करके पकाइए। जब यह गाढ़ा चाशनी की तरह हो जाए तो उतार करके ठंडा होने के बाद इस गुड़ में वही चूर्ण जो आपने बनाया था डाल दीजिए और मिक्स कर दीजिए। जब गोलियां बनने लायक हो जाए ठंडा होने के बाद तो इसकी फिर बटियां गोलियां बनाइए और छाया में सुखा लीजिए। बस आपकी दवा बन करके तैयार हो चुकी है। अब आपको इसे कैसे प्रयोग करना है वो भी आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक करने से होता क्या है, मेरा मोटिवेशन अप हो जाता है और नई नई जानकारी आप तक पहुँचाता रहता हूँ। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब दोस्तों इसे खाना खाने के बाद और सुबह और दोपहर दिन में तीन टाइम आप दो गोली मुंह में डाल करके और चूसते रहिए। बस इसे चूसना है, बस ऊपर से पानी नहीं पीना। हो सके तो शहद ज़रूर सेवन कर सकते हैं, शहद खा सकते हैं, पानी नहीं पीना, दूध का सेवन भी ना करें। दस से पंद्रह मिनट अगर पानी नहीं पीते उसे चूसते हैं तो ऐसा करने से आपके कफ को एकदम ख़त्म कर देगा, सीने के दर्द को ख़त्म करेगा, फेफड़ों में जमी बलगम को दूर करेगा, गले में खराश खिच खिच की आवाज़ बंद हो जाएगी, सांस लेने में तकलीफ या फिर अस्थमा दमा की दम निकाल देगा। बड़ा ही पेटेंट, बड़ा ही लाभकारी प्रयोग है। इसे घर पर बनाकर जरूर आजमाइएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, नमस्कार।